गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो आज हम कक्षा छठी के हिंदी विषय की सात नंबर की जो कविता है नदी कंधे पर यह देखेंगे। यह कविता प्रभु दयाल श्रीवास्तव जी ने लिखी है। तो इस कविता में ये जो प्रभु दयाल श्रीवास्तव है, यह धर्मपुरा दमोह मध्य प्रदेश में रहते हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं बुंदेली लघु कथाएं, लोकगीत, दैनिक भास्कर, नवभारत में बालगीत आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। इनके परिचय में अगर हम देखेंगे तो यह विगत दो दशकों से कहानी, कविताएं, व्यंग, लघु कथाएं, गजल आदि लिखते हैं। विगत मतलब जो गुजर चुके हैं, दो शतक जो गुजर चुके हैं, उन दो शतकों में इन्होंने कहानी, कविताएं, व्यंग, लघु कथाएं और गजल इन्होंने लिखे हैं। और इस प्रस्तुत कविता में काल्पनिक प्रतीकों के द्वारा नदी के प्रति बाल मनोभावों को व्यक्त किया है। नदी के प्रति बाल मनोभाव मतलब विभिन्न प्रकार के बाल मनोभाव मतलब छोटे लड़कों के या छोटे बच्चों के मन में नदी के प्रति जो भावना होती है उसे व्यक्त करने की उन्होंने इस कविता के जरिए कोशिश की है। तो देखो, अगर हमारे बस में होता नदी उठाकर घर ले आते, अपने घर के ठीक सामने उसको हर रोज बहाते, कूद कूद कर उछल उछल कर हम मित्रों के साथ नहाते। मतलब बच्चे क्या सोचते हैं कि अगर हमारे बस में होता, बस में मतलब अगर हमारे हाथ में होता, हमारे कंट्रोल में होता तो नदी उठाकर घर ले आते और उसे अपने घर के ठीक सामने हर रोज़ बहाते और उस नदी के पानी में कूद कूद कर उछल उछल कर जोरों से छलाके मारकर हम मित्रों के साथ क्या करते, हर रोज नहाते और पानी का मज़ा लेते। कभी तैरते कभी डूबते, इतराते गाते मस्ताते, नदी आ गई चलो नहाने, आमंत्रित सब सबको करवाते, सभी उपस्थित भद्रजनों का नदिया से परिचय करवाते, अगर हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते। मतलब का यहाँ पर बच्चे क्या करेंगे, लेखक के कवि कह रहे हैं कि कभी तैरते कभी डूबते, कभी पानी में तैर कर कभी पानी में डूब कर, इतराते गाते मस्ताते, मतलब इधर उधर नदी के पानी में छलांग लगाते और गाना भी गाते। नदी आ गई चलो नहाने, हम जब नदी आएगी घर के ठीक सामने तो सभी मित्रों को क्या कर देंगे, जल्दी से बुलाएंगे, जल्दी से सभी मित्रों को आमंत्रित करवाएंगे। उपस्थित सभी उपस्थित भद्रजनों का नदिया से परिचय करवाते। भद्रजन मतलब समाज के जो सज्जन लोग होते हैं उनका नदी से परिचय करवाते। और अगर हमारे मन में आता, अगर हमारे मन में आता तो झटपट नदी पार कर जाते। झटपट नदी मतलब नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे तक झटपट या जल्दी से चले जाते। खड़े खड़े उस पार नदी के मम्मी मम्मी हम चिल्लाते। शाम ढले फिर नदी उठाकर अपने कंधे पर रखवाते। लाए जहाँ से थे हम उसको ला जाकर उसे वही रख आते। खड़े खड़े उस पार नदी के नदी के दूसरे किनारे पर खड़े होकर हम क्या करेंगे? जोर जोर से हमारी मम्मी को क्या कर देंगे? आवाज़ दे देंगे और मम्मी मम्मी जोरों से चिल्लाएंगे। शाम ढले फिर नदी उठाकर, जब दिन भर नदी के पानी में खेल कूद कर हमारा मन भर जाएगा तो शाम ढलने पर, सूर्यास्त हो जाने पर हम क्या करेंगे? नदी उठाकर अपने कंधे पर रखवे रखवाते या रखेंगे और जहाँ से नदी को उठाकर लाए थे वही नदी को फिर से रख आते। इस प्रकार नदी के बारे में कवि के मन में जो भी विचार है बच्चों के प्रति, बच्चों के मन में नदी के प्रति जो विचार है, यह सा, या यह सारे विचार या यह सारे ख्याल कवि ने, कवि प्रभु दयाल श्रीवास्तव ने इस कविता के जरिए बताने की कोशिश की है। Thank you.